दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आई होप आप अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपके लिए बताने वाला हूं कि टाटा न्यू एप्लीकेशन से पर्सनल loan के लिए कैसे अप्लाई करते हैं। जी हां दोस्तों, अगर आप टाटा न्यू एप्लीकेशन से पर्सनल loan लेना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि कैसे अप्लाई करते हैं तो स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी बताऊंगा कि टाटा न्यू एप्लीकेशन में पर्सनल loan कैसे अप्लाई किया जाता है। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक आपके लिए वॉच करना होगा, जिससे कि पूरी इन्फॉर्मेशन आपके लिए मिल सके। दोस्तों सिंपली से आपके लिए प्ले स्टोर पर आ जाना है और टाटा न्यू लिखकर सर्च कर लेना है। आपके सामने एप्लीकेशन कुछ इस प्रकार से आ जाएगी। आपके लिए सिंपली से इंस्टॉल करके ओपन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ओपन करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। जैसे ही इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आता है तो आपके लिए यहाँ पर loan एंड क्रेडिट कार्ड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम loan एंड क्रेडिट कार्ड के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर आपके लिए तीन ऑप्शन मिल जाएंगे। सबसे ऊपर आपके लिए मिलेगा दोस्तों क्रेडिट कार्ड का, उसके बाद पर्सनल loan का, उसके बाद डिजिटल गोल्ड का। आप दोस्तों इससे पर्सनल loan लेना चाहते हैं तो पर्सनल loan वाले ऑप्शन पर आपके लिए क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों कुछ जानकारी बताई गई है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लो इंटरेस्ट आपसे लिया जाएगा, इंस्टेंट आपके लिए अप्रूवल मिल जाएगा, जीरो रिक्वायरमेंट होगी आपकी डॉक्यूमेंट्स की। तो loan लेने के लिए सिंपली से आपके लिए अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो दोस्तों loan लेने के लिए केवल आपके लिए पांच स्टेप फॉलो करनी होंगी। देखते हो यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर पांच स्टेप फॉलो करनी है, आपके लिए loan मिल जाएगा। तो यहाँ पर सिंपली से आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पर अपना पैन कार्ड का नंबर फिलअप करना है, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर फिलअप करनी है, उसके बाद यहाँ पर फर्स्ट नेम आपके लिए फिलअप करना है, उसके बाद मिडिल नेम आपका है तो आप यहाँ पर डाल दीजिएगा अगर पैन कार्ड पर है, और लास्ट नेम अगर है तो पैन कार्ड पर वो यहाँ पर आप डाल सकते हैं। यहाँ पर उसके बाद यहाँ पर जेंडर पूछा जाएगा, उसके बाद यहाँ पर आपकी करंट पिन कोड पूछा जाएगा, उसके बाद आपकी सभी जानकारी भर जाती है। उसके बाद यहाँ पर आपके लिए क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आप सैलरीड पर्सन हैं या दोस्तों आप एक सेल्फ एम्प्लॉय हैं, वो आपके लिए सिलेक्ट करना होगा। loan का पर्पस है वो सिलेक्ट करना होगा कि किस किस पर्पस की वजह से आप loan लेना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पर अपनी मेल आईडी को फिलअप करना होगा। उसके बाद टिक के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद चेक एलिजिबिलिटी के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे हम चेक एलिजिबिलिटी के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर फैचिंग की जाएगी कि आपको कितना loan अमाउंट दिया जाएगा। जैसे ही ये फैचिंग पूरी हो जाती है आपके सामने loan का ऑफर निकल कर आ जाएगा। जैसे कि मेरे केस में यहाँ पर चालीस हज़ार का loan का ऑफर निकल कर आया है, आपके केस में भी कोई ना कोई ऑफर निकल कर आया होगा। अगर आपको यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया जाता है तो इसका मतलब है कि आपका cibil score है वो सही नहीं है, इस वजह से आपको loan नहीं दिया जाएगा। लेकिन आपका अगर ऑफर निकल कर आ जाता है तो आप आसानी से इस ऑफर के जो मिला है उसको आप loan ले सकते हैं आप। तो loan लेने के लिए आपके लिए यहाँ पर चेक करना होगा कि कितने मंथ की ईएमआई बननी है, कितना क्या बनना है। जैसे कि अगर मैं चालीस हज़ार का loan लेता हूँ तो चौबीस मंथ की ईएमआई बनेगी, टोटल इंटरेस्ट लगेगा मुझ पर अठारह परसेंट का, प्रोसेसिंग फीस जाएगी नौ सौ निन्यानवे रुपये और एनुअल परसेंटेज लगने वाली है यहाँ पर बीस परसेंट। और loan मुझे कौन प्रोवाइड करा रहा है, आई I F L provide करा रहा है, मतलब कि जो इसका एक पार्टनर है। यहाँ पर दो पार्टनर loan प्रोवाइड कराते हैं, टाटा और दोस्तों यहाँ पर I F L. तो यहाँ पर जो यहाँ पर loan मिल रहा है वो चालीस हज़ार का है। इस चालीस हज़ार का loan लेने के लिए सिंपली से मुझे क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर नीचे की साइड में लिखा है प्रोवाइड, यहाँ पर लिखा है प्रोवाइड, यहाँ पर स्टेटमेंट, मतलब कि बैंक का स्टेटमेंट देना होगा, तो इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने इस प्रकार की प्रोसेसिंग चलने लगेगी। इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। नीचे की साइड में नेक्स्ट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देना है। छः मंथ का बैंक का स्टेटमेंट आपके लिए देना होगा। यहाँ पर साफ साफ लिखा है। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर इस प्रकार का इंटरफेस जैसे ही खुलकर आ जाता है तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि यहाँ पर बैंक का स्टेटमेंट है वो हम log in in net banking के द्वारा भी दे सकते हैं और गेट अ लिंक मतलब कि अपलोड कोई भी आपकी पीडीएफ है और जैसे कि आपने पीडीएफ डाउनलोड कर ली है किसी एप्लीकेशन के माध्यम से अपनी बैंक की, तो यहाँ पर आप अपलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास नेट बैंकिंग है तो उससे भी आप कर सकते हैं। तो नेट बैंकिंग के ऑप्शन पर मैं क्लिक कर देता हूँ। नेट बैंकिंग का यहाँ पर यूजर नेम और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन करने के बाद मेरे सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर फैचिंग की जाएगी, यहाँ पर दो मिनट का समय लगेगा। इसके बाद मेरे सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। जो भी आपका बैंक अकाउंट होगा वो आ जाएगा। नीचे की साइड में यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी बैंक अकाउंट होगा वो इस प्रकार से आ जाएगा। यहाँ पर तीनों स्टेप फॉलो करनी होगी, जैसे कि यहाँ पर जो प्रोसेसिंग है, जनरेटिंग मतलब डाटा वगैरह है वो पूरी हो जाती है। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबमिट के ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके जो बैंक का स्टेटमेंट है वो सक्सेसफुल यहाँ पर अपलोड हो चुका है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। जैसे ही इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आता है कुछ समय का वेट करना होगा। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। दोस्तों जैसे ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आता है, जैसे कि मुझे चालीस हज़ार का loan मिला था और यहाँ पर दोस्तों मेरा loan है वो बढ़ा दिया गया है क्योंकि मेरी के वाई सी बेस है वो सब कुछ सही है, अच्छा खासा है, तो मुझे यहाँ पर loan को बढ़ा दिया गया है। तो यहाँ पर loan लेने के लिए तीन स्टेप मेरी पूरी हो चुकी है। अब आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आता है तो टोटल अमाउंट यहाँ पर लिखा होगा और सेकंड में आपकी ई एम आई लिखी होगी कि आप छत्तीस मंथ के लिए लेना चाहते हैं या तीस मंथ के लिए या चौबीस मंथ के लिए, अठारह मंथ के लिए या दोस्तों बारह मंथ के लिए आपकी इस प्रकार से ई एम आई आती होंगी। जैसे कि और भी नीचे ई एम आई आती होंगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि और भी ई एम आई यहाँ पर आ रही है। टोटल इंटरेस्ट रेट के बारे में आपको बताया जाएगा कि यहाँ पर आप पर सत्ताईस परसेंट पे और लगाया जा रहा है, आपके केस में आपको कितना लग रहा है वो आप बता सकते हैं। इसके बाद टोटल अमाउंट यहाँ पर होगा और यहाँ पर प्रोसेसिंग फीस नौ सौ निन्यानवे रुपये होगी। फ्री ई एम आई यहाँ पर जो आपकी है दो सौ अट्ठाईस रुपये काट रहे हैं दोस्तों। इसके लिए होते हैं कि आपकी ई एम आई की डेट है वो बढ़ जाती है, क्योंकि दोस्तों कुछ ईएमआई ऐसी होती हैं जो दोस्तों डेट में बढ़ जाती है। तो इसके बाद आगे सभी जानकारी आपने पढ़ ली है तो प्रोसीड टू केवाईसी के ऑप्शन पर आपके लिए क्लिक करना होगा, जो नीचे की साइड में इस प्रकार से आता होगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर आपकी जो आधार कार्ड की इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, जैसे कि डेट ऑफ बर्थ, आपका नेम वगैरह, जेंडर वगैरह। अगर आपकी डेट ऑफ, अगर आपकी जो जानकारी है वो सभी सही होती है, डेट ऑफ वगैरह, जो जेंडर वगैरह है वो सब कुछ सही है, तो आपके लिए नीचे की साइड में एक टिक का ऑप्शन मिल जाएगा। इस प्रकार से इस पर क्लिक करके आपके लिए नीचे की साइड में इस पर क्लिक कर देना है प्रोसीड के ऑप्शन पर। प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर एक सेल्फी अपलोड करनी होगी। दोस्तों आपके लिए बता दूं कि सेल्फी है वो क्लियर अपलोड होनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों जब तक क्लियर सेल्फी अपलोड नहीं होती है तो आपकी सेल्फी मान्य नहीं होगी। तो यहाँ पर क्लियर सेल्फी को अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ पर आपके लिए मतलब कि रीपेमेंट, ऑटो रीपेमेंट करना होगा, जैसे कि आपकी जो ईएमआई है वो आपके बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिक कट जाए। अगर आपका ऑटोमेटिक कट जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो आपको मैनुअली पे करनी होगी। तो यहाँ पर ऑटो सेटअप आपके लिए करना ज़रूरी है। तो ऑटो सेटअप करने के लिए आपके लिए आपका करंट अकाउंट कैसा करंट अकाउंट है या सेविंग अकाउंट है उस पर आपके लिए क्लिक करना होगा। अगर आपका सेविंग अकाउंट है तो सेविंग अकाउंट पर क्लिक करें, करंट अकाउंट है तो करंट अकाउंट पर क्लिक करें। उसके बाद आपकी जो भी बैंक है उसको सिलेक्ट करना होगा, जैसे कि आपकी एसबीआई है चाहे आईसीआईसीआई है, जो भी आपकी बैंक है उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। जो भी आपकी बैंकों की वो आ जाएगी। यहाँ पर आपके लिए अपनी कुछ इन्फॉर्मेशन देनी होगी, जैसे कि आपका bank account number, re bank account number जो आपने ऊपर डाला वही बैंक अकाउंट नीचे डालना है। उसके बाद आईएफएससी कोड, उसके बाद नीचे की साइड में प्रोसीड का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपके लिए क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर कुछ जानकारी आपकी फैच की जाएगी जो आपने प्रोसीड की थी। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। आपकी बैंक की डिटेल्स है वो सब कुछ आ जाएगी। आपकी आपकी जो अमाउंट है, डेबिट अमाउंट है वो भी दिखा दिया जाएगा, loan का पर्पस है वो भी दिखा दिया जाएगा और यहाँ पर मंथली आपकी जो जो भी जानकारी है वो यहाँ पर दिखा दी जाएगी। अब यहाँ पर इमीडिएट आप किससे करना चाहते हैं, अगर आपके पास बैंकिंग है, नेट बैंकिंग है मतलब कि, तो उससे भी कर सकते हैं। अगर आपके पास डेबिट कार्ड है मतलब कि एटीएम कार्ड है तो उससे भी कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर नेट बैंकिंग से आपको करके दिखाऊंगा तो नेट बैंकिंग के ऑप्शन पर मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करते ही मेरे सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर कुछ जानकारी बता दी जाएगी, जैसे कि यहाँ पर आपका डेबिट कार्ड है तो डेबिट कार्ड पर क्लिक करना है और नेट बैंकिंग है तो नेट बैंकिंग पर क्लिक करना है। उसके बाद इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों यूजर आईडी और पासवर्ड आपसे मांगा जाएगा।
जैसे ही दोस्तों आप यूज़र आईडी और पासवर्ड यहाँ पर डालकर लॉगिन करते हैं, जैसे कि यूज़र आईडी डाल दिया आपने और पासवर्ड डाल दिया और लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक कर दिया, इसके बाद ऑटोमेटिकली ही आपका ई मैंडेट हो जाएगा और जो भी आपको पैसा आपने loan लिया था वो डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। इस प्रकार से इस एप्लीकेशन से आप loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके लिए इस एप्लीकेशन में कोई भी दिक्कत आ रही है तो मुझे कमेंट सेक्शन में आपके लिए ज़रूर बताना है, मैं पूरी हेल्प करने की आपकी कोशिश करूँगा। आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।